हेलो नमस्कार दोस्तों आपके अपनी YouTube चैनल Steady for you में स्वागत है दोस्तों आज अपनी इस वीडियो में बात करें करें करेंट जिक्के की जो दोस्तों बार बार एक्जाम में रिफीड होने वाले क्यूश्चन है ठीक है तो चलिए अपने बात करते हैं पहले क्यूश्चन इससे पहले आपसे एक चोटी सी रिक्वेश्ट है अगर अपने चैनल पहली बार आप वीडियो देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब जूरूर करना वीडियो को लाइक और दोस्तों को सेर करना ताकि दोस्तों सभी असानी से पढ़ सके इस क्यों सुनों को पहले किस्वेश्ट ने अपना हाली में स्यूंक्त राष्टर द्वारा कौन इस सदी की सबसे परसिद की सोरी गोसित की गई है तो पहले अपसे अपना पेंका चोपड़ा और इवांक ट्रेंप और मलाला यूसुफ जैई और केरोलिना मरीन ठीक है दोस्तों इसका राइट ए सरकार ने हाल ही में जोती राव फुले किसान रिन माफी यूजना की गोसना की है जारखंड की सरकार ने या फिराजस्तान एसम और माराश्टर की चलिए दोस्तों आप एंसर बताईएगा तो इसका राइट एंसर हो है माराश्टर की सरकार ने फिलाल किसान रिन माफी यू इस विद्धालिया खोला जाएगा तो दोस्तों इसका पेस्ट ओफ से ना वो दिल्ली या मत उत्तर परदेश या पंजाब या हर्याना तो दोस्तों इसका राइट एंस्वर क्या है आप बताईए कोमेंट करके अगर आपको पता है तो दोस्तों आप साथ साथ में रिफिट कंपनी ने बारत में वाइफाई कॉलिंग की स्विदा प्रारम किया दोस्तों एक नमर बहुत इपोर्टेंट क्यूस्टन है यह आगामी एक्जाम में सो परसेंट पुछा जा सकता है तो दोस्तों आप बताईए वोड़ा फोन जियो या एरटेल या बियसनल कौन सी कंपनी बारत में वाइफाई कॉलिंग की स्विदा प्रारम किये है तो दोस्तों वो है एरटेल ठीक है जल्यक्ष क्यूस्टन है अबना की हाल ही में बारतिय ख्लाडिया लेंडर पेस ने सन्यास की गोसना किया तो दोस्तों आप बताये तोici कर राइट एंड शुरह वो दोस्तों टेनिस के वो खिलाड़ी है ठीक है चलिए नेक्स्ट क्यूس्च長 केंदर सरकार ने हाल ही में रोहतां तूनल का नाम बदल कर रखा है तो दोस्तों रोहतां टंल का नाम बदल दिया और क्या रखा है वो आप बताईए तो चलिए दोस्तों पहला उप्सेन हो हिंदू टर्नल या फिर अटरल टर्नल या फिर बारती टर्नल गांधी टर्नल तो दोस्तों इसका जो राइट एंड शुरा वो अटरल टर्नल रखा गया है ठीक है नेक्स्ट है हाल ही में कौन क्यूबा के नए परदानमंत्री बने है दोस्तो बहुत इपोर्टन क्यूशन है कि हाल ही में कौन क्यूबा के नए परदानमंत्री बने है जोन्स ग्रीन या मेनुवल मरेरो या फिर मंडर फिलिफ रुसो जेम्स तो दोस्तो इसका जो राइट एंस्वर हो है मेनुवेल मेरे रो ठीक है नेक्स्ट क्यूशन है राष्ट्रिय किसान दिवस हर वरस मनाया जाता है यानि राष्ट्रिय किसान दिवस कब मनाया जाता है तो दोस्तो जो सही एंस्वर हो है 23 दिसंबर को ठीक है चलिए next question है हाल ही में किसे बारत का अगला विदेश सचीव न्यूक्त किया गया है अमित सरन को या नेहा सराफ को या हरसवर्दन सरंगला को या किरती चोधरी को तो दोस्तो आप बताएए right answer comment जुरूर करिएगा तो दोस्तो इसका जो सही answer है हरसवर्दन सरंगला है ठीक है next अपना दसवा question है national film awards 2019 में किसे सरवस्रेश्ट इंदी film का अवार्ड मिला है तो वो दोस्तो अपना first option है pedman या फिर केसरी अंदा धुन या कवीर सी है तो दोस्तो इसका जो right answer हो है अंदा धुन ठीक है हाल ही में किसने miss word 2019 का खिताव जिता है दोस्तो हाल ही में किसने miss word 2019 का खिताव जिता है तो पहला option है अपना ओफिली मेर जिनो या सुमन राओ जिनी पेल या फिर टोनी एन सी है तो दोस्तो इसका आप answer comment करिएगा और आप बताएगा ठीक है next question अबना हाली में मुंबई नागपूर express का नाम बदल कर किस व्यक्ति के नाम पर कर दिया है तो दोस्तो इसका मातमा गांदी या इंद्रा गांदी या बाल ठाकरे या अरुन जेडली तो दोस्तो आप बताएगे मातमा गांदी या इंद्रा गांदी या बाल ठाकरे या अरुन जेडली तो दोस्तो इसका right answer हुआ है बाल ठाकरे ठीक है नेक्स्ट क्यूस्टिन अपना कि टाइम पत्रिका ने हाली में किसे परसनल ओफ दे यर दोजार उन्नीस चुना है तो एलिना फिल या फिर ग्रेटा थनवरग या फिर जेन मोरिस या फिर रिका जोन्स तो दोस्तो इसका right answer हुआ है ग्रेटा थनवरग ठीक है नेक्स्ट क्यूस्ट अपना अंतराष्टिय सवे सेवक दिवस हर वरस मनाय जाता है जो अंतराष्टिय सवे सेवक दिवस कमनाय जाता है पांच दिसंबर को या दो दिसंबर को या एक दिसंबर को या चै दिसंबर को तो दोस्तो आप option है वो कौन सा option सही है वो comment करके बताईएगा तो दोस्तो इसका जो right answer है मैं आपको बता देता हूँ 5 दिसंबर को ठीक है चलिए next question है कौन बारतिय हाल ही में गुगल की friend company अलफावेट के CEO बने है कौन बारतिय हाल ही में गुगल की friend company अलफावेट के CEO बने है जितिन सर्मा या अलेक कुमार या वरुन चौपाल या सुन्दर पिचाई तो दोस्तो इसका जो right answer है वो अभी बने है CEO तो सुन्दर पिचाई ठीक है next है अपना किस राज्य की सरकार ने हाल ही में स्कूली चात्रों के लिए मदू एप लौंच किया है कौन से राज्य की सरकार ने फिल हाल स्कूली चात्रों के लिए मदू एप लौंच किया है गुजरात की सरकार ने, मद्यपरदेश की सरकार ने, ओडिसा की सरकार ने, आसम की सरकार ने तो दोस्तो जो मदू एप लॉंच किया वो ओडिसा की सरकार ने किया है ठीक है दोस्तो चलिए नेक्स्ट क्योस्टिन आज कब न हाल ही में Film Fair Awards 2019 दिये गे जिन में किसे दिवा ओफ दा इयर का आवार्ड मिला है किर्ती सेनन ने दिया मिर्जा या मलाइका अरोडा एनुसका सर्मा तो दोस्तों आप बताए कोमेंट करके किसको मिला है तो दोस्तों वो आवार्ड मिला है जो मलाइका अरोडा को मिला है ठीक है नेक्स्ट कुछन है बारतिय सविदान दिवस हर वरस मनाय जाता है तो दोस्तों बहुत इपोर्टेंट कुछन है बारतिय सविदान दिवस हर वरस कब मनाय जाता है बार बार रिपीड होने वाला कुछन है चलिए नेक्स्ट कुछा हाल ही में 26 नुवंबर को राष्ट्रे दुगन दिवस मनाया गया जो किस वेक्ति के जनम दिन पर मनाया जाता है हाल ही में 26 नुवंबर को राष्ट्रे दुगन दिवस मनाया गया जो किस वेक्ति के जनम दिन पर मनाया जाता है डोक्टर वर्गिज कुरियन या डोक्टर बेन केरे सोन या डोक्टर फिलिप फ्रोष्ट या फिर डोक्टर रोन पॉल तो दोस्तो इसका जो राष्ट एंस्वर हो है डोक्टर वर्गिज कुरियन के ठीक है चलिए नेक्स्ट आव आज का लाष्ट कोशन है हाल ही में कौन राष्ट्र पति सासन अटाकर माराष्टर के मुख्य मंतरी बने है तो दोस्तो इसका जो राष्ट एंस्वर हो है बी देवेंदर फड़न विस ठीक है दोस्तो आज के दोस्तो बहुत इपोर्टर कोशन नेक्स्ट अपने आपको परती दिन करेंट अफिर्स मिलेंगे इस चैनल पे दोस्तो तो वीडियो को जादे जादे लाइक और दोस्तों परती है जो भी न्यूज आओ अपने चैनल पे सबसे पहले प्रवाइड की जाती है और जो भी लटेश्ट जो बरती आती है इसके लिए भी अपने न्यूज सबसे पहले आपको प्रवाइड की जाती है तो चैनल सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक और दोस्तों को से झाल झाल